प्रदेश के स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ाने के लिए वर्तमान सरकार के कार्यकाल में नई भर्तियाँ नहीं हो पाई। केंद्र से बजट भी आया, स्कूलों में प्री प्राइमरी में बच्चे भी एनरोल हुए और इन बच्चों को पढ़ाने के लिए ट्रेन टीचर भी थे, लेकिन उसके बावजूद शिक्षकों की भर्तियाँ ही नहीं हो पाई। 3840 पाठशालाओं को चार शिक्षक नहीं मिले पाए हैं। प्रदेश सरकार पहले इस बात का फैसला नहीं कर पाई कि किसे प्री प्राइमरी के शिक्षकों के लिए किस योग्यता के शिक्षकों को नियुक्त किया जाए और जब ntt को इसमें शामिल करने का फैसला लिया गया तो विभाग ही आपस में स्पष्टीकरण को लेकर उलझ गए। बार बार कैबिनेट में ये एजेंडा लगा, उसके बाद भी स्कूलों में ये नियुक्तियाँ नहीं हो पाई। साल 2018 में स्कूलों में प्री प्राइमरी की कक्षाएँ शुरू की गई थी। तब से लेकर पाँच सालों में स्कूलों में जेबीटी शिक्षकों के सहारे ही काम चल रहा है। फिलहाल भर्ती की प्रक्रिया राज्य इलेक्ट्रॉनिक विकास निगम को सौंपी गई है और निगम ने अब इस मामले में प्रारंभिक शिक्षा विभाग से कुछ क्लेरिफिकेशन मांगी है। इस भर्ती के लिए ntt का दो साल का डिप्लोमा लिया जा रहा है, जबकि एक साल के डिप्लोमा वाले अभ्यर्थियों के लिए ब्रिज कोर्स की व्यवस्था बनाई जा रही है। भर्ती शुरू करते समय एक साल के डिप्लोमा को लेना है या नहीं, इस बारे में क्लेरिफिकेशन मांगी गई है। एक सवाल यह भी है कि ब्रिज कोर्स कौन करवाएगा और उसका खर्चा कौन देगा, इस बारे में भी स्थिति स्पष्ट नहीं हो पाई है। वर्तमान सरकार समग्र शिक्षा के बजट से इन भर्तियों को करना चाहती है और इसके लिए एनसीटीई के नियमों से अतिरिक्त भी एक साल के डिप्लोमा को जोड़ा गया है। इससे पहले आंगनबाड़ी को इसमें शामिल किए जाने की बात कही जा रही थी, लेकिन फिलहाल इसमें ntt को ही शामिल किया जाना है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए शिक्षकों में सरकार के प्रति काफी रोष है। पाँच साल से राहत की गुहार लगा रहे, लेकिन सरकार के द्वारा आज तक केवल आश्वासन ही दिए गए हैं। नवंबर में होने वाले विधानसभा चुनावों में शिक्षकों का रोष गेम को घुमा सकता है। शिक्षकों पर बड़ा काम का बोझ। प्रदेश के स्कूलों में प्री प्राइमरी की कक्षाओं को शुरू करने के लिए केंद्र सरकार से आठ सौ उनसठ करोड़ का बजट भी जारी हो चुका है, लेकिन इस बजट को अभी तक खर्च नहीं कर पाया है। जेबीटी शिक्षकों पर भी अतिरिक्त कार्यभार पड़ रहा है। प्रदेश में कई स्कूल तो ऐसे हैं जहां पहली से पांचवीं कक्षा तक एक ही शिक्षक है। ऐसे में प्री प्राइमरी के बच्चों को भी इन्हीं शिक्षकों को पढ़ाना पड़ रहा है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद ही आया होगा। कोई त्रुटि हो गई हो तो क्षमा करना। मिलते हैं अगली बिग अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।